प्रधान मंत्री शेख हसीना के गुरुवार को भारत रवानगी के ठीक एक दिन पहले बंगलादेश में मुख्य चर्चा रोहिंगिया शर्णाथियों को ले कर थी मीडिया के प्रश्णों में दिल्ली से जुड़े सवाल भी आये लेकिन बार बार आरिक्ठी मायनमर्स सीकर कुरेचे ये तादिर फॉर्म ते जो तुष्ट बूलाचे एवं तरह नुतुन फॉर्म तुरी कुरवे एवं पुत्तिक ही एई नेशनल काट देने एई तो एक्टा और जुन रोहिंगिया शर्नार्थियों की देश वापसी का रास्ता विदेश मंतरी के मताबिक बंगला देश और मैनमार के बीच न्यू यॉर्क में चीन की मध्धस्ता से हुई बाच्चीत के बाद खुला पिछले दो सालों से लगभग 10 लाख रोहिंगिया शर्नार्थियों का बहुत जेल रहे बंगला देश में आम राय ये है कि भारत ने इस मामले में सिर्फ राजनीती की अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाई इम्तियाज अहमेद कहते हैं कि ये याद रखना चाहिए कि चीन तब भी मैंनमार विजए वी चाइना इम्तियाज अहमेद कहते हैं कि ये याद रखना चाहिए कि चीन तब भी मैंनमार के साथ खड़ा था जब पूरी दुनिया ने उसके खलाब प्रतिबंद लगाए हुए थे इसलिए ये दूर की कोड़ी है कि मैंनमार भारत को चीन पर तरजीह देगा अहमत के मताबिक भारत को इसका फाइदा तो शाइदी हो लेकिन बांगला देश चीन के और करीब आ सकता है इंडिया नीड़ बंगला देश मोर दें बंगला देश नीड़ नीड़ वाई जाज बिकाद नॉर्थ इस चारहजार किलो मीटर से अधिक लंबे भारत-बंगला देश बॉर्डर का इस्तमाल उत्तरपूर भारत के कई उगरवादी समों दूसरे पार जाकर अपनी गतिव दी जारी रखने को करते थे बॉर्डर पार आवाजाही को मगर 2008 में आई शेख हसीना हुकूमत ने पूरी तरह रोक दिया है बंगला देश के चटगाओं और मॉंगला बंदरगाह भी उत्तरपूर में वैपार के लिए खोल दिये गए हैं लेकिन वरिश्ट पत्रकार तौ अफीग इम्रोज के मताबिक तीस्ता नदी पानी बटवारे जैसे रुके मामले शेख हसीना के लिए मुश्किलें पैदा कर सकते हैं यह पिरियो मुश्किलें आया कर एद रहा लुश्किलें प्याद कर लिए ठीजिव बटेस्टार एंध चैनल टाम्रों सूर्ट्ट प्राम एंटिस पी अथयक टाखा का थसा बटांट विट्ले जार इंजब लेख विवाटार् टार्वां टड्रीटान फूर्कावा जार् स्ट्रॉंग उपोजिशन फिर्ट लिडर्शिप इन वेस्ट बिंगॉल, इंडियन से वेस्ट बिंगॉल, येस इट अपसेट्स बंग्लादेश, प्लिटिकली इट एफेक्ट्स और दैमिजस दे गावनेंटर प्राम मिनिस्टर शेख हसीना, तो इस वेरी इंपोर्टन था पचास से अधिक नदियां दोनों मुलकों के बीच बहती हैं, लेकिन 1996 गंगा समझवते के बाद दोनों में पानी के बटवारे को लेकर कोई समझवता नहीं हो पाया है, हलाकि इस बार की यातरा से पहले हुकूमत ने नदियों पर चर्चा की बात भी कही है, लेकिन धाका में माना जा रहा है कि इन पर कोई प्रगती नहीं होगी, अर्शाष्ट्री फहमीदा खातून दोनों देशों के बीच बढ़ते वैपार घाटे को भी तनाओ का बड़ा क इस बार के चिंटा जो आज कल बहुत अधिक है वहाई असम में हुए नागरिक्ता रिजिस्टर से बाहर रह गए लोगों को बंगला देश में धाकेल दिये जाने की, हाला कि बंगला देशी नेताओं से बातचीत में भारत इसे आंतरिक मामला बताता है, लेकिन ग्रिह मंत अमिशा द्वारा कथित घुस बैठियों को बंगला देशी बुलाने से इस मामले पर चिंता और चर्चा कम नहीं हो पा रही, फैसल महमद अली बीबीसी धाका बंगला देश